राजनीति से काम तक,
सियासी गलियारों से कुर्सी तक।
नेताओं से लेकर मंत्री तक, महँगाई से गरीबी तक।
हर खबर पर रहेगी हमारी नजर। नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम में। प्रोग्राम की शुरुआत हम करेंगे raj thackeray से। जी हां, raj thackeray ने औरंगाबाद में जो रैली की उसके बाद से पूरे महाराष्ट्र में सियासी घमासान मचा हुआ है। ऐसे में देखा जा रहा है कि raj thackeray को लेकर एक और जहां shivsena वो बहुत कड़क होती नजर आ रही है, तो उद्धव ठाकरे की तरफ से भी कई कदम उठाए गए हैं। raj thackeray का अल्टीमेटम 3 तारीख का था, लेकिन raj thackeray ने यह कहा है कि भाई 3 तारीख को वो मुसलमानों का त्यौहार खराब नहीं करना चाहते, क्योंकि 3 तारीख को ईद का त्यौहार है। ऐसे में raj thackeray ने 4 तारीख की तारीख दे दी है और उन्होंने कहा है कि 4 तारीख को हिंदू त्योहार जो है वो पूरी तरह से तैयार रहें। इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि भाई अगर 4 तारीख तक मस्जिदों से लाउड स्पीकर नहीं हटते या फिर अजान की आवाज़ कम नहीं होती तो इसके कई गुना में वो हनुमान चालीसा जो है वो लाउड स्पीकर पर बजाएंगे। ऐसे में सवाल ये बनता है कि मुसलमानों की स्थिति कैसी है। raj thackeray के बयान के बाद से देश के मुसलमानों का हालात क्या है, महाराष्ट्र के मुसलमानों की स्थिति क्या है, और सीधे-सीधे तौर पर यह देखा जा रहा है कि जिस तरह से raj thackeray ने जो बयान दिया है उसके बाद से उद्धव ठाकरे की तो मुश्किलें लगातार बढ़ रही हैं, लेकिन मुसलमान समुदाय के लोग raj thackeray से काफी नाराज हैं। दरअसल raj thackeray ने जो बयान दिया है वो बयान अब पूरे देश में फैलता नजर आ रहा है। अभी हाल ही में कुछ समय पहले देखने को मिला कि देश के कई राज्यों में दंगा हुआ। हालांकि मुस्लिम नेताओं की तरफ से क्या कुछ प्रतिक्रिया सामने आ रही है ये हम आपको बताएंगे। दरअसल सबसे पहले बात करेंगे शफीकुर रहमान की। जी हाँ, शफीकुर रहमान मुस्लिमों के बहुत बड़े नेता हैं और सीधे तौर पर उन्होंने मुसलमानों को एकजुट होने के लिए खास पैगाम भेजा है। शफीकुर रहमान बार-बार ये कह रहे हैं कि मुसलमानों को दबाया जा रहा है, मुसलमानों को भारत में जगह नहीं दी जा रही, तो मुसलमान जाएगा तो कहाँ जाएगा। अभी हाल ही में एक और वीडियो शफीकुर रहमान का सामने आया जिसमें वो सीधे तौर पर कह रहे हैं कि भाई मुसलमान को अब एकजुट होने की जरूरत है, क्योंकि आज बात अपनी है। इसके अलावा हम चलते हैं दिल्ली। देखिए, दिल्ली के जामा मस्जिद के शाही इमाम, इमाम बुखारी का जिक्र कर लेते हैं। इमाम बुखारी का भी एक हाल ही में वीडियो सामने आया जिसमें इमाम बुखारी ने कहा कि मुसलमानों को दबाया जा रहा है। उन्होंने सीधे तौर पर अखिलेश यादव पर भी निशाना साधा। उन्होंने ये कहा कि भाई यूपी विधानसभा चुनाव के समय मुसलमानों ने एक तरफा वोट समाजवादी पार्टी को दिया, लेकिन समाजवादी पार्टी ने मुसलमानों की आवाज को कभी नहीं उठाई। इस बीच उन्होंने कांग्रेस पार्टी पर भी निशाना साधा, बसपा पर भी निशाना साधा और उन्होंने कहा कि मुसलमान वोटर आज ये तय नहीं कर पा रहा कि जाएं तो किसके साथ जाएं। दरअसल देखा जा रहा है कि शफीकुर रहमान हो या फिर इमाम बुखारी हो या असदुद्दीन ओवैसी। हालांकि इन जिन नेताओं का जिक्र हम कर रहे हैं, इनके जो खबरें हैं वो बाकायदा हमने अपने चैनल पर दिखाई है, बाकायदा उनका वीडियो भी दिखाया है। और सबसे बड़ी बात यह है कि असदुद्दीन ओवैसी के पार्टी के जो सांसद हैं उनका एक बड़ा बयान raj thackeray के लिए आया है। उन्होंने कहा है कि भाई raj thackeray जो बयान दे रहे हैं वो उनके बयान से डरने वाले नहीं हैं और ईंट का जवाब वो पत्थर से देंगे, यानी कि मुंहतोड़ जवाब देने की बात कही जा रही है असदुद्दीन ओवैसी के पार्टी के सांसदों के जरिए। दरअसल ये देखा जा रहा है कि raj thackeray जिस तरह से सीधे तौर पर मुसलमानों को चुनौती दे रहे हैं, तो वहीं मुस्लिम समुदाय के लोग भी अब पूरी तैयारी करते नजर आ रहे हैं। हालांकि इस बीच महाराष्ट्र से एक बड़ी खबर निकलकर यह भी सामने आई कि महाराष्ट्र में जगह-जगह पोस्टर लगे हुए थे raj thackeray के, जिनमें लिखा हुआ था चलो अयोध्या। हालांकि उन पोस्टर को हटा लिया गया है, लेकिन ये देखा जा रहा है कि अयोध्या जाने का raj thackeray का मतलब क्या है और अयोध्या जाकर raj thackeray क्या कुछ कदम उठा सकते हैं। हालांकि ईद का जो मौका है, ईद का जो त्योहार है 3 तारीख को है, ऐसे में पूरे देश में हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। उत्तर प्रदेश हो, गुजरात हो, दिल्ली हो या फिर देश के कई और राज्य हों, वहां पर जिस तरह देखिए खास तौर पर अगर बात करें उत्तर प्रदेश में, दिल्ली में, यहाँ पर सुरक्षा के सबसे ज्यादा इंतजाम किए गए हैं, पुलिस को हाई अलर्ट पर रखा गया है। और ये भी कहा जा रहा है कि कोई भी अगर दंगा करने की कोशिश करता है या फिर कोई भी ऐसा सदस्य दिखाई देता है जिसकी मंशा दंगा करने की हो, उसके खिलाफ तुरंत कार्रवाई उठाई जाए। क्योंकि ये देखा गया कि अभी हाल ही में कई राज्यों में जिस तरह से बवाल हुआ, चाहे दिल्ली के जहांगीरपुरी में दंगा हुआ हो या फिर उत्तर प्रदेश में लाउड स्पीकर हटाने को लेकर जो है कहा सुनी हुई हो, या फिर हम देख लेते हैं खरगोन में जिस तरह का मामला हुआ, वहां पर जिस तरह लोगों को नुकसान हुआ। तो और देखिए जेएनयू की भी खबर सामने आई जिसमें जेएनयू के अंदर हर जगह भगवा जो है दिखाया गया था। तो सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि इस वक्त हनुमान चालीसा वर्सेस अजान होता नजर आ रहा है, लाउड स्पीकर वर्सेस जो है raj thackeray चल रहा है। हालांकि उद्धव ठाकरे जो है वो कई चीजों को ध्यान में रख रहे हैं और यहां पर देखा गया कि जो रैली की है raj thackeray ने, ऐसे में उनकी रैली को चेक किया जा रहा है और सीधे तौर पर जो है raj thackeray के खिलाफ कदम उठाए जाने की भी बात सामने आई है। इन सब के बीच पूरे महाराष्ट्र में सियासी उठापटक बहुत ज्यादा तेज हो चुका है। उद्धव ठाकरे लगातार हर घटना पर नजर बनाए हुए हैं, लेकिन मुसलमान समुदाय के लोगों को भी भड़काने की कोशिश की जा रही है। मुसलमान समुदाय के लोगों को भी कहीं ना कहीं आक्रोशित करने की कोशिश की जा रही है। एक और जहां raj thackeray लगातार बयान दे रहे, दूसरी तरफ मुस्लिम समाज के नेताओं की तरफ से बड़ा बयान सामने आ रहा है। तो ऐसे में देखिए हम ये खास अपील लोगों से जरूर करना चाहेंगे। देखिए 3 तारीख को ईद का त्योहार है और ऐसे में हम ये जरूर अपील करना चाहेंगे तमाम देशवासियों से या मुस्लिम समुदाय के लोगों से कि इस तरह से किसी भी बात को या किसी भी मैसेज को या किसी भी वीडियोस को शेयर ना करें जिससे देश का माहौल ख़राब हो या समाज का माहौल ख़राब हो, क्योंकि ईद जैसे त्यौहार पर जो है लोग बहुत इसको अच्छे ढंग से मनाते हैं और ये त्यौहार ख़राब ना हो, ये लोगों की भी देखिए बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। तो लगातार हम अपने चैनल के माध्यम से लोगों को ये बताते रहें कि लोग इस तरह की खबरों पर ध्यान ना दें, इस तरह की वीडियोस पर ध्यान ना दें, इस तरह के मैसेज पर ध्यान ना दें जो कहीं ना कहीं देश को बांटने का कोशिश करते हो, देश के माहौल को ख़राब करने की कोशिश करते हो। तो यही अपील हम कर रहे हैं कि भले ही राजनीतिक पार्टी के नेता नफरती ताकतों को बढ़ाने का काम कर रहे हैं, लेकिन जनता को समझदारी के साथ काम करना पड़ेगा और जनता को सोच विचार कर काम करना पड़ेगा। तो फिलहाल हम जैसे कि अपने प्रोग्राम की बात कर रहे थे raj thackeray से, देखिए raj thackeray अयोध्या जाकर क्या कुछ कदम उठाएंगे और क्या इसके लिए योगी आदित्यनाथ ने पूरी तैयारी कर ली है। दरअसल जिस तरह मुस्लिम समुदाय के तरफ से लगातार ये बयान सामने आ रहा है कि उन्हें दबाने की या डराने की कोशिश की जा रही है, लेकिन इस बीच देखिए बीजेपी में एक मंत्री हैं, केंद्रीय मंत्री हैं मुख्तार अब्बास नकवी, इनका हम जिक्र कर लेते हैं, शहनवाज हुसैन है उनका जिक्र कर लेते हैं। तो देखिए शहनवाज हुसैन की तरफ से और आ, कई नेताओं की तरफ से इस तरह का बयान सामने आया जिसमें वो कह रहे हैं कि भाई ना तो अजान बंद होगी ना ही हनुमान चालीसा, और ये देश हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई ये सबका है और इस देश में सबको प्राथमिकता दी गई है। तो सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि देश के संविधान में सभी धर्मों को आज़ादी दी गई है, सभी धर्म के लोगों को जो है बराबरी का अधिकार मिला हुआ है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं नेता जो हैं वो अपने राजनीतिक फायदे के लिए लोगों को बांटने की काम कर रहे हैं, धर्मों को बांटने का काम कर रहे हैं, लेकिन लोगों को बहुत समझ के साथ काम करना पड़ेगा और लोग अगर समझदारी के साथ कर, काम करेंगे तो इससे देश का माहौल जो है वो बेहतर होता नजर आएगा। हालांकि अब देखना होगा कि raj thackeray 4 तारीख को क्या जो उन्होंने ऐलान किया है वैसा ही कदम उठाते हैं और जो raj thackeray कदम उठाएंगे उसका पूरे देश में क्या असर पड़ेगा। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।